हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग मैट्रिक के महत्वपूर्ण साइंस के प्रश्नों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आप लोगों को पता है कि मैट्रिक का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें कितने प्रश्न रहेंगे? कुल 100 प्रश्न रहेंगे, जिसमें से आपका 80 ऑब्जेक्टिव रहेगा, चालीस, चौबीस रहेगा आपका लघु उत्तरीय प्रश्न और छः रहेगा आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें से आपको 50% क्वेश्चन का आंसर देना है, यानी ऑब्जेक्टिव में भी आपको डील करना है कितना, सिर्फ और सिर्फ 40 क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आप जिस क्वेश्चन को जानते हैं बस उसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, उसी क्वेश्चन को बनाएंगे, गलत आंसर देने का प्रयास नहीं करेंगे। और यदि आप सोचते हैं कि अगर हम 80 का 80 बना देंगे तो उसमें से तो 40 सही हो ही जाएगा, तो यहाँ ये हो सकता है 40 का 40 आपका सही हो सकता है, 80 में 40 सही हो सकता है, लेकिन आपको ये जानकारी होना चाहिए कि जब आप 80 क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो आपका पहला 40 क्वेश्चन ही गिना जाएगा, यानी एक से लेकर के जहाँ तक आपका 40 प्रश्न पुर जाएगा वहाँ तक आपका काउंट किया जाएगा, उसके बाद फिर क्वेश्चन काउंट नहीं किया जाएगा और उस 40 में आपका जितना सही होगा वही आपको मिलेगा। तो इसके लिए फ़ायदा यह है कि आप वही क्वेश्चन अटेम्प्ट करें जो आपको क्वेश्चन आता हो। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुल 80 प्रश्न बताऊंगा। ठीक है, और सारे ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं जितना ही प्रश्न बताऊंगा यहाँ से आपके एग्जामिनेशन में आने की 100% संभावना है। ठीक है, मैंने पिछली बार भी फाइनल वीडियो बनाया था गैस का, तो उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, और इस बार तो और पैटर्न थोड़ा सा इजी कर दिया है, तो इस बार भी मैक्सिमम क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। या ऐसा हो सकता है कि इस 80 प्रश्न में से आपको 40 प्रश्न, अगर इसमें से टोटल का टोटल 80 आप कर लेते हैं तो वहाँ आप 40 प्रश्न ईजिली बना पाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं सिर्फ ऑब्जेक्टिव डिस्कस करूँगा। ठीक है, और मैंने कौन सा 24 दीर्घोत्तरीय या लघु उत्तरीय प्रश्न इसमें सम्मिलित किया है वो सारा मैं बताऊंगा। ठीक है, लेकिन वो अगले वीडियो में, इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव पर बात करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, लेकिन एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि यदि आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को उन ज़रूरतमंद विद्यार्थियों के पास शेयर कर दीजिएगा जो इस बार बोर्ड का एग्जामिनेशन देने वाले हैं। हो सकता है आपके एक शेयर से उसके बोर्ड के एग्जामिनेशन में मैक्सिमम मार्क्स आ जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने निर्देश लिख रखा है, आप इस निर्देश को पढ़ लीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, नंबर पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि एक किलोवाट घंटा का मान कितना होता है। यदि आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा, मैंने एक टोटल सात या आठ पार्ट कराया है, उसमें मैंने जितने भी साइंस के एमसीक्यू थे सारे कंप्लीट करा रखा है, ठीक है। यदि आप उसको भी देखते हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, या नहीं तो आप इसको मास्टर वीडियो के रूप में इसको देख लीजिए, फ़ायदेमंद ही होगा, ठीक है। तो एक किलोवाट घंटा का वैल्यू कितना होता है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल या तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल, ठीक है। मैं इस वीडियो में सिर्फ आंसर बताऊंगा, है ना। डिटेल देखने के लिए आप प्रीवियस जो भी वीडियो मैंने बताया उसमें देखिएगा, उसमें मैंने सारे क्वेश्चन को अच्छे से डिस्क्राइब करा है, हर एक ऑप्शन को डिस्क्राइब करा है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए और बी दोनों, यानी एक किलोवाट घंटा का वैल्यू हो जाएगा छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल या तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर सॉरी तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल, ठीक है। चलिए आगे है, सक्रियता श्रेणी में सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन है, ठीक है। तो देखिए सक्रियता श्रेणी में जो सबसे अधिक क्रियाशील धातु है वो होता है पोटेशियम, ठीक है। और पोटेशियम का संकेत क्या होता है, के। तो इसका आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। हो सकता है आपके एग्जाम में पोटेशियम ना दे तो सोडियम देगा, ठीक है, क्योंकि सक्रियता श्रेणी में सबसे टॉप पर जो होता है वो पोटेशियम होता है और उसके नीचे होता है सोडियम, ठीक है। पहला स्थान, दूसरा स्थान याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसएन और पीबी के मिश्र धातुओं को क्या कहा जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जानना होगा एसएन क्या है, तो एसएन स्टेनम का संकेत है और पीबी जो है प्लम्बम का संकेत है। स्टेनम और प्लम्बम, यानी स्टेनम है यह टीन का लैटिन नाम होता है और प्लम्बम जो होता है सीसा का लैटिन नाम होता है। तो सीसा और टीन का जो मिश्र धातु होता है उसे क्या कहते हैं, फ्यूज़ कहते हैं। क्या कहते हैं, फ्यूज़, याद रखेंगे। अगला है, साग सब्जियों का विघटन होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो साग सब्जियों का विघटन होकर के कंपोस्ट बनने की जो प्रक्रिया है वह एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था? तो याद रखिएगा विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था, फैराडे ने किया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह होती है। तो देखिए हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह 220 वोल्ट प्रत्यावर्ती धारा होता है और उसकी आवृत्ति जो होती है वह 50 हर्ट्ज होती है, यानी कि ए नंबर क्वेश्चन इसका सही होगा। अगला है, विद्युत चुंबक बनाने के लिए किस पदार्थ के छड़ का उपयोग किया जाता है? तो देखिए विद्युत चुंबक बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, नर्म लोहे का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, जेनेटिक्स का जनक किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा ग्रेगर जॉन मेंडल को जेनेटिक्स का जनक कहा जाता है और इन्होंने किस पौधे पर अपना स्टडी किया था, तो मटर के पौधे पर। यह भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रक्त समूह में कौन सा एंटीजन पाया जाता है? ठीक है, रक्त समूह बी में। तो देखिए रक्त समूह बी जो होता है उसमें कौन सा एंटीजन होगा, बी एंटीजन पाया जाएगा, ठीक है। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। रक्त समूह बी में कौन सा एंटीजन पाया जाता है, बी एंटीजन पाया जाता है। एंटीजन जो होता है वह दो प्रकार का होता है, ठीक है। एंटीजन जो होता है वह दो प्रकार का होता है और इसे कैपिटल बी से इंडिकेट करा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगर स्मॉल बी रहेगा तो याद रखिएगा स्मॉल बी एंटीबॉडी को डिनोट करता है। एंटीबॉडी भी दो प्रकार का होता है, स्मॉल ए और स्मॉल बी से इसको इंडिकेट करते हैं, और एंटीजन जो होता है उसको ए और बी से इंडिकेट करते हैं, यानी कैपिटल ए और बी से। जिस ब्लड पर आपका एंटीजन कैपिटल ए पाया जाता हो वह ब्लड ग्रुप ए होता है, और जिस पर बी पाया जाता है वह ब्लड ग्रुप बी होता है। तो यहाँ पर ब्लड ग्रुप बी कहा गया है, तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाली क्रमशः धातु और अधातु कौन है? ठीक है, तो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाली धातु कौन सी है? तो धातु हो जाएगा आपका ब्रोमीन। क्या हो जाएगा? सॉरी, पारा, जिसका संकेत होता है एच जी, हाइड्राइड जायरम इसका होता है लैटिन नाम। ठीक है, और अधातु की जब बात करेगा तो वो हो जाएगा ब्रोमीन। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर आप गलती से भी यहाँ पर बी आर या एच जी मत कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर क्रमशः पूछा गया है, तो क्रमशः जो पहले है वही आंसर होगा। धातु का तो धातु हो जाएगा तुम्हारा आपका क्या, पारा, और अधातु हो जाएगा आपका कौन, ब्रोमीन। अगला है, विद्युत हीटर में तार की कुंडली किस तत्व की बनी होती है? तो देखिए विद्युत हीटर हीटर जो होता है उसमें जो तार की कुंडली होती है वह किसकी बनी होती है, नाइक्रोम की। ठीक है, और यहाँ पर देखिएगा नाइक्रोम जो होता है निकेल और क्रोमियम का मिश्र धातु होता है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर दोनों ऑप्शन दे रखा है, इसके हिसाब से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, यानी कि ए और सी दोनों, क्योंकि ए में नाइक्रोम है और नाइक्रोम क्या होता है, निकेल और क्रोमियम का मिश्र धातु होता है। आगे अंडाणु का निषेचन कहाँ होता है? तो अंडाणु का निषेचन होता है डिंब वाहिनी में। डिंब वाहिनी को ही फैलोपियन ट्यूब कहा जाता है। नेक्स्ट है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? तो देखिए ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस, हालांकि इस ऑप्शन में जो भी दिया गया है सभी के सभी है, ठीक है, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड को छोड़ करके। ठीक है, लेकिन जब इस तरीके का ऑप्शन रहेगा तो आपको हमेशा और हमेशा किसको टिक आउट करना है, कार्बन डाइऑक्साइड को टिक करना है, सी ओ टू को। ठीक है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए प्रमुखता से उत्तरदायी गैस कौन सा है, कार्बन डाइऑक्साइड। वैसे नाइट्रोजन भी है, जलवाष्प भी है, मीथेन भी है, ठीक है, लेकिन आपको याद रखना कि प्रमुख रूप से जो होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, आगे विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक क्या है? तो विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक होता है वॉट, संकेत होता है इसका डब्ल्यू। अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी में अधातु की संख्या कितनी है? ठीक है, तो याद रखिएगा अधातु की जो संख्या है वो बाईस होती है। ठीक है, कितनी? बाईस। इसमें आपको इक्यानवे धातु मिलेंगे और बाईस अधातु मिलेंगे। दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंगदैर्घ्य न्यूनतम होता है? तो बैंगनी का तरंगदैर्घ्य न्यूनतम होता है लगभग उनचालीस सौ एंगस्ट्रॉम के करीब। ठीक है, चलिए ओजोन परत के क्षय का मुख्य कारण क्या है? देखिए ओजोन परत का जो क्षय होता है वह फ्रेऑन गैस से भी होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन से भी होता है और फ्लोरोकार्बन से भी होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी इनमें से सभी।
नेक्स्ट है मधुमेह होता है तो मधुमेह किसके कारण होता है? तो देखिए इंसुलिन की अधिकता से नहीं होता है, इंसुलिन की कमी से, हाँ इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। अगर इंसुलिन का लेवल शरीर में कम जाता है तो क्या होता है, शरीर में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है और ग्लूकोज के लेवल का जो बढ़ना होता है उसे हम क्या कहते हैं, मधुमेह कहते हैं। अगला है लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है? तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है डायोप्टर, ठीक है। एक विद्युत स्त्री पर ढाई सौ वाट एक सौ वोल्ट अंकित है तो इसका इसका प्रतिरोध क्या होगा, ठीक है। यहाँ पर छूट गया है, क्या होगा इसका प्रतिरोध क्या होगा, ठीक है। तो कभी भी न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन आएगा तो आपको ध्यान में रखना है कि दिया, दिया क्या क्या गया है। तो यहाँ पर आपको दिया क्या क्या गया है देख लीजिए, ढाई सौ वाट दिया गया है यानी कि पावर दे दिया गया है, शक्ति दे दिया गया है आपको कितना, ढाई सौ वाट, ठीक है। और सौ वोल्ट दे दिया गया है, विभवांतर आपको दे दिया गया है सौ वोल्ट और पूछा गया है आर। तो पी वी आर में क्या रिलेशन होता है, मैंने न्यूमेरिकल का जो वीडियो बनाया था उसमें अच्छे से डिस्कस कराया था आपको, ठीक है। आपने नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिएगा, परीक्षा 2021 नाम का Playlist होगा, उसमें सारा का सारा वीडियो है, ठीक है। तो पी वी आर में क्या रिलेशन होता है, पी इज इक्वल्स टू होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है। तो यहाँ पर जो जो वैल्यू दिया गया उसका वैल्यू डाल दीजिए। तो पी का वैल्यू दे दिया गया है ढाई सौ, कितना दे दिया गया है पी का वैल्यू, ढाई सौ। तो आप यहाँ पर लिख दीजिए ढाई सौ और वी का वैल्यू हंड्रेड और स्क्वायर का मतलब होता है उसको दो बार गुना करना, ठीक है। स्क्वायर का मतलब हो गया hundred into hundred upon R, ठीक है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो जीरो से आपका जीरो कटेगा और पच्चीस से आपका ये कटेगा चार टाइम, तो बच गया आपका दस गुने चालीस, यानी आर का वैल्यू क्या आ जाएगा दस गुने चालीस यानी कि चालीस ओम इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए मुकुलन द्वारा जो प्रजनन होता है हाइड्रा में होता है, यीस्ट में होता है, लेकिन अमीबा में नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि मुकुलन द्वारा प्रजनन, तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं क्वेश्चन पूरा पढ़ते नहीं, जैसे मुकुलन पढ़ा हाइड्रा यीस्ट देखा और मार दिया, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, आपको पूरा क्वेश्चन पढ़ना। यहाँ कहा गया है कि नहीं होता है किसमें, तो अमीबा में मुकुलन के द्वारा प्रजनन नहीं होता, इसमें द्विविखंडन होता है। नेक्स्ट है सी एच ओ क्रियाशील मूलक कौन है, तो सी एच ओ जो होता है वो एल्डिहाइड होता है। क्या है, एल्डिहाइड, इसका आंसर हो जाएगा। अल्कोहल पूछेगा तो ओ एच याद रखेंगे आप, है ना। और अगर कीटोन पूछता है तो सी ओ याद रखेंगे, और कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड पूछेगा तो आपको क्या रखना है, सी डबल ओ एच या सी ओ ओ एच। आवर्त सारणी में कितने पीरियड होते हैं, पीरियड का मतलब हो गया आवर्त, तो आवर्त सारणी में अठारह पीरियड होते हैं, ठीक है। सॉरी पीरियड जो होगा वो सेवन होगा, पीरियड कितने होंगे, सेवन होगा। अठारह क्या होता है, यह होता है वर्ग, ठीक है। वर्ग की संख्या कितनी होती है, अठारह। यहाँ पर पीरियड पूछा गया है तो सात आंसर होगा। स्पष्ट दर्शन की महत्तम दूरी कितनी होती है, तो स्पष्ट दर्शन की जो महत्तम दूरी होती है वह अनंत होती है, और अगर न्यूनतम दूरी पूछ लेता तो पच्चीस आंसर होता। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे है बायोगैस या गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है, तो बायोगैस या गोबर गैस का जो प्रमुख घटक है वो होता है मीथेन, ठीक है। और ब्यूटेन किसका होता है, तो ब्यूटेन होता है एलपीजी का, याद रखेंगे, ठीक है।
अगला है, चाकू की सहायता से किस धातु को काटा जा सकता है? तो चाकू की सहायता से हम सोडियम को काट सकते हैं, लिथियम को काट सकते हैं, पोटेशियम को काट सकते हैं, यानी कि इनमें से सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है C N H two N minus two किसका सूत्र है? तो C N H two N minus two जो होता है वह अल्काइन का होता है, ठीक है। अल्केन का क्या हो जाता है? C N H two N plus two, alkene का हो जाता है C N H two N और अल्काइन का क्या हो जाएगा? C N H two N minus two. आगे है विद्युत मोटर ऊर्जा का रूपांतरण कैसे होता है, ठीक है। विद्युत मोटर में तो देखिए विद्युत मोटर जो होता है वह विद्युत ऊर्जा को लेता है, ठीक है, और उसको यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम करता है। तो ऑप्शन बी में है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला है चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो याद रखिएगा चींटी के डंक में होता है फॉर्मिक अम्ल, ठीक है, और फॉर्मिक अम्ल को ही मेथेनोइक अम्ल बोला जाता है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला है एड्स का पूरा नाम क्या होता है, ठीक है। तो एड्स का जो पूरा नाम होता है वह क्या होता है? Acquired immuno deficiency syndrome. C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। अगला है हरे पौधे क्या कहलाते हैं? तो कोई भी इकोसिस्टम होगा तो उसमें जो हरे पौधे होते हैं उनको क्या कहा जाता है? उत्पादक कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? ठीक है, तो पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल जो होनी चाहिए वह पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अगला है एक पिकोमीटर का मान कितना होना चाहिए? तो एक पिकोमीटर का मान कितना होता है? दस पर पावर माइनस बारह, ठीक है। दस पर पावर माइनस छः को क्या बोलते हैं? माइक्रोमीटर, ठीक है। दस पर पावर माइनस नौ को क्या बोलते हैं? नैनोमीटर, यानी एक नैनोमीटर का वैल्यू कितना हो जाएगा? दस पर पावर माइनस नौ, यानी कि माइक्रो आ, मिली, मिली माइक्रो, यह हो जाएगा माइक्रो, यह हो जाएगा नैनो, यह हो जाएगा पिको का और यह हो जाएगा फेमटो का, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर कहा गया पिको के बारे में, तो पिको हो जाएगा दस पर पावर माइनस बारह। नेक्स्ट है एन ए ओ एच क्या है? तो ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। क्या हो जाएगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड, और इसको कहा जाता है कास्टिक सोडा, ठीक है। विरंजक चूर्ण का पूछेगा तो याद रखिएगा विरंजक चूर्ण का होता है क्या? C A O C L two, ठीक है। और पी ओ पी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस का हो जाता है क्या? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, यानी कि कैल्शियम सल्फेट का एस ओ फोर और हेमी का हाफ, ठीक है, और हाइड्रेट का एच टू ओ, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है सीनेबार किसका अयस्क है? तो सीनेबार जो है वह पारा का अयस्क है। पारा ऑप्शन में कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी में है। इसका संकेत दे दिया गया है एच जी यानी कि हाइड्राइड जायरम। अगला है वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्या है? तो देखिए वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन कहते हैं और नेफ्रॉन का एक और नाम है वृक्क कोशिका। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ए और सी दोनों, ठीक है। न्यूरॉन किसका यूनिट है? तो नर्व, न्यूरॉन जो हो जाएगा वो नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र का होता है, या कह लें कि तंत्रिका उत्तक का।
आगे है चालक तार का प्रतिरोध किन बातों पर निर्भर करता है? तो चालक तार का जो प्रतिरोध होता है चालक तार की लंबाई पर निर्भर करता है, चालक तार के तापमान पर निर्भर करता है, चालक तार के प्रकृति पर निर्भर करता है, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चालक तार का जो प्रतिरोध होता है इन सभी पर निर्भर करता है। ठीक है, किस किस चीज़ पर? चालक तार की लंबाई पर, ताप पर और तार की प्रकृति पर। अगला है जैव विविधता का विशिष्ट स्थल है। तो देखिए जैव विविधता का जो विशिष्ट स्थल होता है वह होता है आपका समुद्र। ठीक है, अगला है निम्नलिखित में कौन सा लेंस दूरदृष्टि दोष के संशोधन में प्रयोग किया जाता है? तो देखिए मैंने एक ट्रिक बताया था, याद रखिएगा, दूरदृष्टि जब कहेगा तो दू में एक वर्ड आ रहा है दू, दूर में एक वर्ड आ रहा है दू, यानी कि ऊ, तो ऊ से कौन सा लेंस होता है? उत्तल लेंस होता है। ठीक है, यानी दूरदृष्टि दोष के संशोधन के लिए उत्तल लेंस का और निकट दृष्टि दोष कहेगा तो अवतल होगा इसका आंसर। अगला है निम्नलिखित में से किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? ठीक है, तो प्रतिरोध का मान बढ़ेगा आपका श्रेणी क्रम संयोजन में, और प्रतिरोध का मान कब घटेगा? समांतर क्रम संयोजन में। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में कौन प्राथमिक वर्ण नहीं है? यहाँ पर होगा वर्ण, वर्ण का मतलब हो जाएगा रंग। ठीक है, तो प्राथमिक वर्ण जो होता है लाल, हरा और नीला होता है, तो नारंगी जो है ये आपका प्राथमिक वर्ण नहीं है। प्राथमिक वर्ण को जब आप मिलाएंगे तो आपको श्वेत प्रकाश प्राप्त होगा। आगे है कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? तो टीबी श्वसन तंत्र से संबंधित है, निमोनिया श्वसन तंत्र से संबंधित है, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा डी और बी दोनों। एनीमिया जो है यह रक्त से संबंधित है। अगला है लैंगिक जनन संचारित रोग नहीं है। तो एड्स लैंगिक जनन संचारित रोग है, गोनोरिया भी है, सिफिलिस भी है, लेकिन डायरिया जो है यह लैंगिक जनन संचारित रोग नहीं है। डी आंसर होगा। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है? तो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है कौन सा आपका? इंसुलिन नियंत्रित करता है। ठीक है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में टाइलिन पाया जाता है और लाइसोजाइम पाया जाता है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फल पकाने वाला हार्मोन किसे कहा जाता है? तो एथिलीन जो होता है इसे फल पकाने वाला, और याद रखिएगा एथिलीन एकमात्र ऐसा पादप हार्मोन है जो कि गैसीय फॉर्मेट में होता है। अगला प्रश्न है चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य किसको संरक्षित करना था? तो चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य जो था वह आपका था वन संरक्षण से, है ना। सुंदरलाल बहुगुणा जो है चिपको आंदोलन से संबंधित है, और चिपको आंदोलन का जो प्रभाव है सबसे ज़्यादा देखने को मिला था उत्तराखंड में। ठीक है, कहाँ देखने को मिला था? उत्तराखंड में। तो पूछ रहा है कि चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो वन संरक्षण था। आगे कह रहा है कि दंत विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग मरीजों का दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करते हैं? ठीक है, तो दंत विशेषज्ञ जो होते हैं वह अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, क्योंकि अवतल दर्पण किसी भी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है।
पुतली के साइज़ को कौन नियंत्रित करता है? तो देखिए पुतली के साइज़ को नियंत्रित करने का काम करता है परितारिका, यानी कि आइरिस। ठीक है, परितारिका जो होता है यह शटर का काम करता है और आँख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को भी नियंत्रित करता है और पुतली को साइज़ को भी नियंत्रित करने का काम करता है। आगे है दृष्टि, किस दृष्टि दोष को अवतल और उत्तल दोनों लेंस से बने द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित किया जाता है? तो जरा दृष्टि दोष को। ठीक है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। निकट दृष्टि दोष मैंने अभी तुरंत बताया, उत्तल लेंस, दूर दृष्टि सॉरी निकट दृष्टि दोष को अवतल लेंस और दूर दृष्टि दोष को उत्तल लेंस। ठीक है, पश्चिम की ओर विक्षेपित कोई धन आवेशित कण या अल्फा कण किसी चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर विक्षेपित हो जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? देखिए याद रखिएगा, जिस दिशा में विक्षेपित होगी उसके ठीक विपरीत उसका चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगा। ठीक है, तो उत्तर की ओर विक्षेपित हो रही तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या हो जाएगी? दक्षिण की ओर हो जाएगी। डी आंसर करेक्ट होगा। तांबे के तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रही है। इस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होगा? ठीक है, तो आपने यदि जनरेटर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा प्रत्येक आधे घूर्णन के बाद क्या होता है कि करंट इलेक्ट्रिसिटी का जो डायरेक्शन होता है वो चेंज हो जाता है। बी आंसर होगा। विद्युत धारावाही, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? तो याद रखिएगा चुंबकीय क्षेत्र जो होता है वह सभी बिंदुओं पर समान होता है। ठीक है, और यहाँ पर मैग्नेट वाली बात आ गई है तो मैग्नेट में कितने पोल होते हैं? दो पोल, एन और एस, यानी कि नॉर्थ और साउथ। तो चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाने वाली जो रेखा होती है वह काल्पनिक रेखा का प्रयोग किया जाता है जो नॉर्थ से निकल करके साउथ तक समाप्त हो जाती है चुंबक के बाहर, और चुंबक के अंदर कहेगा तो साउथ से निकल कर नॉर्थ में ख़त्म हो जाती है। आगे है, सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सौर कुकर के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अवतल दर्पण जो होता है लाइट को एक जगह केंद्रित करता है जिससे ज़्यादा गर्मी उत्पन्न होगी और कुकर में रखा हुआ खाना जल्दी पकेगा। आकाश का रंग किस घटना के कारण नीला प्रतीत होता है? ठीक है, तो प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से क्या होता है, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, क्योंकि नीले रंग का प्रकीर्णन मैक्सिमम होता है। ओजोन परत कहाँ पाया जाता है? ठीक है, तो ओजोन परत जो होता है वह आपका स्ट्रेटोस्फीयर में देखने को मिलता है, यानी कि समताप मंडल में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और ओजोन परत जो होता है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से रक्षा करता है। वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? तो याद होगा मैंने एक ट्रिक बताया था, वीआईपी लोगों को फंसाना हर कोई पसंद करता है। ठीक है, तो वोल्ट मीटर रहेगा तो आपको किसमें, पैरेलल में यूज करेंगे, और फ्यूज और एमीटर रहेगा तो सीरीज़ में यूज करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया वोल्ट मीटर यानी वीआईपी वोल्ट मीटर को पैरेलल में संयोजित करते हैं, यानी समानांतर क्रम इसका आंसर हो जाएगा। यह गंगा सफाई योजना कब प्रारंभ हुआ? तो देखिएगा क्वेश्चन बैंक में ये आंसर दिया गया है 1985। ठीक है, लेकिन आप जब बुक से बात करोगे तो बुक में आपको उन्नीस सौ छियासी दिया गया है, तो हो सकता है कि आपके एग्जामिनेशन में भी उन्नीस सौ पचासी पूछा जाता होगा, उन्नीस सौ पचासी ऑप्शन में दिया जाता होगा। बाय द वे अगर उन्नीस सौ पचासी ऑप्शन में नहीं दिया जाता है तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर उन्नीस सौ छियासी होगा। ठीक है, तो देखिएगा उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ पचासी में जो भी हो आप उसको आंसर कर दीजिएगा। मेरे ख्याल से उन्नीस सौ पचासी ऑप्शन में रहता है तो आप इसको याद रखेंगे। ठीक है, चलिए, मोटर गाड़ी चालक के सामने कौन से दर्पण का प्रयोग होता है? तो चालक के सामने जो होता है साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक क्या होता है? तो किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक होता है। यशद लेपन यानी कि गैल्वेनाइजेशन में किसका लेप चढ़ाया जाता है? तो जिंक या जस्ता का चढ़ाया जाता है, ए आंसर होगा। घरों में विद्युत दुर्घटना किस कारण से होती है? तो देखिए घरों में जो विद्युत दुर्घटना होती है वह शॉर्ट सर्किट के वजह से हो सकती है। शॉर्ट सर्किट के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, किसी भी कारण से अगर शॉर्ट सर्किट होता है तो फिर घरों में विद्युत दुर्घटना हो सकती है। खड़िया का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट होता है, सी ए सी ओ थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, यही आपका किसका होता है? खड़िया का, यही आपका होता है संगमरमर का। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? तो डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम करता है। आगे है कार्बन आवर्त सारणी के किस वर्ग का सदस्य है? तो कार्बन जो है यह चौथे वर्ग का सदस्य है, फोर्थ वर्ग का। अगला है शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो शुद्ध जल का पीएच मान होता है सात, बी करेक्ट आंसर होगा। सात दशमलव चार जो होता है वह ब्लड का होता है। त्रिक नियम का प्रतिपादन किसने दिया? तो याद रखिएगा Periodic table से क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो न्यूलैंड ने दिया था अष्टक नियम और डोबरेनर ने दिया था त्रिक नियम, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेंडलीव जो था वह आवर्त सारणी प्रस्तुत करने वाला पहला व्यक्ति था और मोस्ले ने आधुनिक आवर्त सारणी दिया था। तीनों का जो Periodic table था यानी न्यूलैंड का, डोबरेनर का और मेंडलीव का, ये बढ़ता परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से था, यानी बढ़ता परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन था। लेकिन मोस्ले का क्या था? बढ़ता परमाणु क्रमांक का आवर्त फलन। इस उपकरण में धन और ऋण चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है, एमीटर में होता है, वोल्ट मीटर में होता है और विद्युत सेल में भी होता है, लेकिन कुंडली में आपका धन और ऋण चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाता है। खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? तो कॉकरोच जो होता है इसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान क्या होता है? तो किसी माध्यम का अपवर्तनांक जो होता है वो होता है sine I upon sine R. ठीक है, sine I upon sine R. तो ऑप्शन नंबर डी में है sine I upon sine R. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो समतल दर्पण द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह काल्पनिक बनता है, सीधा बनता है और वस्तु के बराबर बनता है, यानी कि इनमें से सभी इसका करेक्ट आंसर होगा।
निम्न में कौन विजातीय यौगिक है? तो देखिए, खड़िया, संगमरमर और चूना पत्थर तीनों का केमिकल फार्मूला होता है कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी ए सी ओ थ्री। अब लास्ट में प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी पी ओ पी, तो इसका होता है कैल्शियम सल्फेट यानी C A S O four into half H two O. ठीक है, तो तीनों का केमिकल फार्मूला एक होता है। तो यहाँ पर विजातीय कह रहा है यानी अलग कह रहा है, तो पी ओ पी इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि पी ओ पी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो केमिकल फार्मूला होता है वह कैल्शियम सल्फेट हाफ हाइड्रेट या हेमी हाइड्रेट होता है। प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है सूर्य, और भारत और बिहार में मुख्य ऊर्जा का मुख्य स्रोत जो है वह है तापीय ऊर्जा। निम्न में कौन उभयलिंगी जंतु है? ठीक है, तो मछली नहीं है, शेर भी नहीं है, बकरी भी नहीं है, यानी कि केंचुआ जो है वह आपका उभयलिंगी जंतु है। कीट और चमगादड़ के पंख किस तरह के अंग का उदाहरण है? ठीक है, तो कीट और चमगादड़ के जो पंख है वह समवृत्त अंग का उदाहरण है। ठीक है, याद रखिएगा उत्पत्ति और संरचना में अलग-अलग लेकिन समान कार्य को संपादित करने वाले अंग को समवृत्त अंग या असमजात अंग कहा जाता है। मैग्नीशियम में पाया जाता है, तो मैग्नीशियम किसमें पाया जाता है? ठीक है, यानी मैग्नीशियम पाया जाता है तो किसमें? तो हरित लवक में मैग्नीशियम पाया जाता है। ठीक है, कभी कभार लोहा पूछ लेगा किसमें होता है, तो याद रखिएगा रक्त में लोहा होता है। फूल का नर प्रजनन अंग कौन है? तो इसमें से आपका पुंकेसर करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पुंकेसर जो है यह मेल पार्ट है। अंडप, वर्तिकाग्र और वर्तिका यह आपका फीमेल पार्ट है। अगला है कौन सा रक्त समूह सर्वदाता रक्त समूह है? ठीक है, तो रक्त समूह सर्वदाता होता है कौन? ओ। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि रक्त समूह को मैं अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं रक्त समूह पर एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। उसके बाद आपका रक्त समूह से कोई भी क्वेश्चन एग्ज़ाम में अगर आता है तो नहीं छूटेगा। ठीक है, तो यहाँ पर सर्वदाता की जब भी बात करेगा तो ओ नेगेटिव जो होता है वह सर्वदाता रक्त समूह होता है। यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव की बात नहीं कही गई है तो ओ आंसर होगा। अगर सर्वग्राही बोलता तो ए बी आंसर होता है। ठीक है, क्यों होता है सर्वदाता रक्त समूह ओ? ठीक है, अगर आप कहेंगे तो मैं इसको ज़रूर बता दूंगा अगले वीडियो में। चलिए, लोहा का परमाणु संख्या कितना होता है? तो लोहा का जो परमाणु संख्या होता है वह छब्बीस होता है। ठीक है, एटॉमिक नंबर आप कम से कम याद करके ज़रूर जाएंगे। अगला है विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है वह टंगस्टन का बना होता है। और इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर हमारा अस्सी प्रश्न कंप्लीट होता है। तो मैंने इसमें जितने भी अस्सी प्रश्न बताए हैं वो सारा का सारा इंपॉर्टेंट है। यदि आप इसी अस्सी प्रश्न को कंप्लीट करके जाते हैं तो आप अपने एग्जामिनेशन में चालीस प्रश्न ईजिली कर पाएंगे। ठीक है, उसके बाद आगे मैंने लघु उत्तरीय प्रश्न को इंक्लूड किया है, ठीक है, और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को भी इंक्लूड किया है, ठीक है। तो आप कमेंट कीजिएगा कि ये वीडियो आपको कब चाहिए, ठीक है। मैंने वही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया है और ये सारे प्रश्न में से आपको मैक्सिमम क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि वीडियो पसंद आया होगा तो मैं बस एक ही बात कहना चाहूँगा कि जितने भी ज़रूरतमंद स्टूडेंट हैं उन सभी के पास इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सब्सक्राइब करें या ना करें कोई दिक्कत नहीं है, लाइक करें या ना करें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जितने भी ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स हैं उन सभी के पास शेयर कर दीजिए ताकि कम से कम ये जो वीडियो है उसको देख करके वो अपना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ईजिली कर पाएँ। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।